हे गैस कैसे हो? मेरा नाम है जाबिर और आज के जो हम बात करने वाले हैं 5G के बारे में। तो जैसे कि इंडिया में Jio, Airtel and Vi telecom operators ने बिग सिटीज़ में अपना 5G लॉन्च कर दिया है, उसमें से मुंबई भी है। तो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं 5G speed test in Mumbai. और फ्रेंड्स, मेरे पास डिवाइस है M I eleven i five G और ये एक ट्रूली 5G फ़ोन है जिसमें हमें एट 5G बैंड्स मिल जाते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे आपको बता दें कि ये 5G बैंड्स हैं क्या और इसका क्या यूज़ है और आपके फ़ोन में कितना 5G बैंड्स होना चाहिए, तो ये सबको सबसे पहले यहाँ पे समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इंडिया में टोटल नाइन 5G बैंड्स हैं जिसका लिस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे टेलीकॉम ऑपरेटर्स का लिस्ट देख सकते हैं जिसमें एयरटेल, जियो, वी आई है और इस लिस्ट में आप तीनों ऑपरेटर का 5G बैंड्स देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आपको ये देखना है कि आपके पास जो 5G फ़ोन है या फिर 5G फ़ोन खरीदना चाह रहे हैं तो आपको उस फ़ोन में चेक करना है कितना 5G के बैंड्स हमें मिलते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास है M I eleven i five G और ये फ़ोन में टोटल हमें एट फाइव जी बैंड्स देखने को मिलते हैं और इंडिया में टोटल नाइन फाइव जी बैंड्स हैं। तो यहाँ पे एक ही 5G का बैंड्स कम मिलता है हमें इस फ़ोन में, बाकी बात इस फ़ोन में टोटल 5G बैंड्स मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके फ़ोन में जितना ज़्यादा 5G के बैंड्स रहेगा उतना ज़्यादा आप बेनिफिट ले सकते हैं 5G नेटवर्क का अपने फ़ोन के साथ। आप कोई भी लोकेशन में चले जाओ, आप अच्छे से 5G को यूज कर पाओगे। आप रूरल एरिया में रहते हैं या गाँव में या सिटी में कहीं भी आप लेके जाओ अपने फ़ोन को, आप अच्छे से 5G को यूज कर पाओगे। जितना ज़्यादा आपके फ़ोन में 5G बैंड्स रहेगा उतना आपके लिए बेनिफिट हो जाएगा, आपके फ़ोन के लिए बेनिफिट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप कभी भी 5G फ़ोन खरीदने जाएंगे तो आपको सबसे पहले ये ध्यान देना है कि आपको उस फ़ोन में कितना 5G बैंड मिल रहा है। अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा 5G बैंड उसमें मिलता है तो आपको उस फ़ोन को अच्छे से देख के आपको उसको ख़रीद लेना है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। 5G नेटवर्क के साथ आप इजीली 5G नेटवर्क को यूज कर पाओगे उस फ़ोन में। तो फ्रेंड्स, चलिए 5G speed test करते हैं और देखते हैं कितना फास्ट हमें नेटवर्क देखने को मिलता है 5G का। और मेरे पास डिवाइस है M I eleven i five G और इसमें airtel 5G वाला सिम कार्ड भी डला हुआ है और जियो का भी डला हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है 5G, तो ये फ़ोन 5G नेटवर्क के साथ कनेक्ट है, इसमें 5G अभी चल रहा है। तो चलिए इसका सबसे पहले 5G speed test देख लेते हैं कितना स्पीड हमें देखने को मिलता है 5G नेटवर्क के साथ। तो यहाँ पे हमें स्पीड टेस्ट का यहाँ पे एप्लीकेशन मिल जाता है, तो इसको आपको ओपन कर देना है। आपको भी नेटवर्क स्पीड टेस्ट करना है तो इसी एप्लीकेशन से आप भी कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस रहेगा, तो आपको यहाँ पे गो पे क्लिक कर देना है। गो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कनेक्ट होगा, उसके बाद यहाँ पे आपका स्पीड शो कर देगा जितना भी स्पीड यहाँ पे चलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी तीन सौ, साढ़े तीन सौ करीब स्पीड यहाँ पे दे रहा है 5G नेटवर्क के साथ। जो देख सकते हैं एयरटेल का सिम कार्ड यहाँ पे मेरे फ़ोन में लगा हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड स्पीड तीन सौ अड़तालीस एम बी का है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें काफ़ी स्पीड देखने को मिल रहा है 5G नेटवर्क के साथ एयरटेल में। जो है देख सकते हैं तीन सौ अड़तालीस एम बी का हमें डाउनलोड स्पीड मिल जाता है और अपलोडिंग स्पीड इक्यावन एम बी का मिल जाता है, जो काफ़ी यहाँ पे हमें फास्ट नेटवर्क देखने को मिल रहा है। तो चलिए यहाँ पे फिर से एक बार टेस्ट कर लेते हैं 5G नेटवर्क का यहाँ पे airtel 5G का। तो देखिए फिर से यहाँ पे कनेक्ट हो गया और यहाँ पे फिर से स्पीड टेस्ट करते हैं।
तो यहाँ पे आपको बार बार नहीं करना है, यहाँ नहीं तो आपका यहाँ पे सारा डाटा ख़त्म हो जाएगा। देख सकते हैं अभी 300 यहाँ पे 30 एमबी का यहाँ पे हमें स्पीड दिखा रहा है, यहाँ पे डाउनलोडिंग स्पीड और यहाँ पे अपलोडिंग स्पीड भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छा स्पीड मिल जाता है एयरटेल 5G का, जो यहाँ पे हमें तीन सौ अट्ठाईस एम बी का डाउनलोडिंग स्पीड दे रहा है और पचास एम बी का यहाँ पे अपलोडिंग स्पीड दे रहा है। तो काफ़ी हमें यहाँ पे फास्ट नेटवर्क मिल जाता है। और यहाँ पे यूट्यूब को भी चला के दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं यूट्यूब भी काफ़ी फास्ट यहाँ पे वर्क कर रहा है। कोई भी आप वीडियो खोलो तुरंत यहाँ पे ओपन हो जा रहा है, जो यहाँ पे आप देख सकते हैं।
Looks good. Let's.
और फ्रेंड्स मेरे पास एक 4G फ़ोन है जो सैमसंग गैलेक्सी एम फिफ्टी वन है। तो इसमें यहाँ पे देखते हैं 4G का स्पीड हमें कितना मिलता है। और इस फ़ोन में भी एयरटेल का सिम कार्ड लगा हुआ है। तो चलिए इसका यहाँ पे स्पीड टेस्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे 4G में कितना स्पीड मिलता है और यहाँ पे इस फ़ोन में भी स्पीड टेस्ट कर लेते हैं। दोनों को यहाँ पे कंपेरिजन करते हैं 4G and 5G का। तो चलिए यहाँ पे दोनों को ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पे गो पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे दोनों फ़ोन कनेक्ट हो गया है। तो देखते हैं हमें कितना स्पीड मिलता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी डिफरेंट हमें देखने को मिल रहा है स्पीड में 4G and 5G का। तो हमें काफ़ी ज़्यादा स्पीड मिल जाता है 5G में, जो देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। और यहाँ पे देख सकते हैं डाटा यहाँ पे अलर्ट मिल गया, तो डाटा यहाँ पे मेरा डाउन हो गया, पूरा ख़त्म हो गया। यहाँ पे अपलोडिंग का कोई भी स्पीड नहीं शो हुआ, तो यहाँ पे मेरा डाटा ख़त्म हो गया है इस फ़ोन का, जो देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे एयरटेल 4G का यहाँ पे डाटा है अभी, और यहाँ पे हमें काफ़ी कम स्पीड देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एयरटेल 5G का स्पीड टेस्ट करते करते यहाँ पे इसका सारा डाटा ख़त्म हो गया था। तो मैंने यहाँ पे फिर से रिचार्ज किया है और यहाँ पे आपको डाउनलोडिंग स्पीड दिखाने वाला हूँ, जो यहाँ पे मैं एक गेम डाउनलोड करने वाला हूँ। तो यहाँ मेरे पास है यहाँ पे एयरटेल 4G और यहाँ इधर है airtel 5G। तो यहाँ पर एक डाउनलोड करते हैं गेम, जो देख सकते हैं। तो ये गेम दो सौ पचहत्तर एम बी का है। डाउनलोड करने के लिए स्टार्ट कर देते हैं। तो इसमें मैं ओके कर देता हूँ। 4G वाले में यहाँ पे तीन बता रहा है, तीन परसेंट। और यहाँ पे 5G वाले में देख सकते हैं 55% हो गया है, डाउनलोड होकर इंस्टॉल भी हो गया है। तो काफ़ी फास्ट यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। और यहाँ पे 4G वाले में देख सकते हैं 29% अभी यहाँ पे डाउनलोड हुआ है। तो काफ़ी फास्ट यहाँ पे हमें नेटवर्क मिल जाता है 5G का। और फ्रेंड्स मेरे पास airtel 5G and jio 5G का दोनों सिम यहाँ पे मेरे पास है, लेकिन यहाँ पे जियो में अभी 5G नहीं आया है मुंबई में। तो यहाँ पे कहीं कहीं पे jio 5G वर्क कर रहा है, यहाँ पे मेरे पास वर्क नहीं कर रहा है jio 5G। तो यहाँ मैं आपको नहीं दिखा सकता हूँ। अगर आपको jio 5G का भी टेस्ट चाहिए तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, वो भी वीडियो आपके लिए लाने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको airtel 5G speed कैसा लगा वो कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। और ये स्पीड टेस्ट वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा तो वीडियो को LIKE करें, SHERE करें और चैनल में नए तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। Thanks for watching, good bye.